जय हिंद साथियों, कैसे हैं आप सभी लोग। स्वागत है आप सभी का आप ही के यूट्यूब चैनल ipaperclasses में। I hope so दोस्तों आप सभी अच्छे होंगे और अपनी तैयारी को रेगुलरली तरीके से कर रहे होंगे। तो गाइस मैं बात करने वाला हूं आज one of the most important topic के बारे में। किसका दोस्तों? military इंजीनियरिंग सर्विस के एग्जाम पैटर्न के बारे में। और कंप्लीट दोस्तों हम बात करेंगे क्या क्या दोस्तों आप सभी का आता है, कैसे कैसे आता है, क्या लेवल रहता है एग्जाम का, ठीक है। प्लस में दोस्तों क्या आप सभी की एजुकेशन क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, पर्टिकुलर सारी पोस्ट की मैं बात करूंगा दोस्तों। अच्छे तरीके से आप सभी को समझाऊंगा। सेशन को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना अपने दोस्तों के बीच में, और, और कोई क्वेरी हो तो आप सभी इसके रिगार्डिंग तो हमें कमेंट करना, आप सभी के लिए ओपन है कमेंट सेक्शन, ठीक है। चलिए गाइस सेशन को स्टार्ट कर लेते हैं। और क्लासेस के लिए बच्चों आप सभी चैनल को ज़रूर से ज्वाइन कर लेना, सब्सक्राइब कर लेना और टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लेना, लिंक आप सभी को डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। तो सबसे पहले दोस्तों हम बात करेंगे एग्जाम पैटर्न के बारे में, ठीक है। और आप सभी की एलिजिबिलिटी टेंथ वाले, ट्वेल्थ वाले, आईटीआई वाले, डिप्लोमा वाले, ग्रेजुएशन वाले, कौन कौन बच्चे अप्लाई कर सकते हैं इस फॉर्म को, ठीक है। और मिनिमम एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए। तो सबसे पहले दोस्तों मैं आप सभी को लेकर चलता हूँ इसके बारे में ही, मैं आप सभी की ये सारी क्वेरी पहले क्लियर करने की कोशिश करता हूँ, ठीक है। वेट अ सेकेंड। तो गाइज ये आप सभी के सामने स्क्रीन पर ओपन है क्या, selection process of MES recruitment 2023, ठीक है, जिसका दोस्तों अभी अपकमिंग में आप सभी इस फॉर्म को समझ सकते हैं। बट दोस्तों जल्दी आप सभी को इसका नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा और बड़ी वैकेंसी होगी, तो इसके लिए आप सभी को पहले से ही प्रिपेयर्ड रहना होगा, ठीक है। क्योंकि दोस्तों प्रिपेयर प्रिपरेशन आप सभी को अभी से ही करनी पड़ेगी ताकि आप सभी दोस्तों इसमें फाइनल सिलेक्शन ले पाएँ। चलिए तो सबसे पहले सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें बच्चों, आप सभी का फिजिकल टेस्ट होगा, यानी कि इसमें बच्चों होगा आप सभी का पीएसटी और प्लस में पीईटी, ठीक है। एक तो होगा फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट जो बच्चों आपका हाइट वेट चेस्ट को लेकर होगा, एक होगा आप सभी का रनिंग वगैरह और दोस्तों लंबी कूद वगैरह, लॉन्ग जंप वगैरह, हाई जंप वगैरह को लेकर PST, physical efficiency test. Then उसके बाद बच्चों जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है जिसके ऊपर आप सभी की क्या बनेगी, कट ऑफ बनेगी या फाइनल कट ऑफ सिलेक्शन आप सभी का होगा एग्जाम बेस, यानी कि रिटन एग्जामिनेशन के ऊपर जो आप सभी का सीबीटी होगा, ठीक है, ऑनलाइन मोड में होगा बच्चों, कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन। फिर उसके बाद बच्चों आप सभी का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होने वाला है और फिर जो फाइनल मेरिट बनेगी वो दोस्तों आप सभी का किसके बेस पर है, रिटन एग्जामिनेशन के बेस पर। ये जो पीएसटी और पीईटी है बच्चों ये आप सभी का कैसे नेचर का है, क्वालिफाइंग नेचर का है, ठीक है। Clear, I hope so clear हो चुका होगा। चलिए गाइस तो ये क्लियर हुआ बच्चों, आगे बात कर लेते हैं एजुकेशन क्वालिफिकेशन। मिनिमम दोस्तों इसेंशियल क्वालिफिकेशन कितनी चाहिए इसकी बात कर लेते हैं सबसे पहले तो। तो आप जरा चेक करेंगे बच्चों यहाँ पे <clears throat> एस के जो सेकंड पोस्ट है बच्चों उसकी बात करें तो ट्वेल्थ पास आप सभी का किसी भी यानी रिकॉग्नाइज्ड बोर्ड या यूनिवर्सिटी से होनी चाहिए, ठीक है। चलिए स्टेनो सेकंड जो है बच्चों उनके लिए है ट्वेल्थ पास, ठीक है, equivalent from any recognised board या यूनिवर्सिटी। प्लस में दोस्तों आप सभी के पास स्किल टेस्ट नॉर्म से जो डिडक्शन है बच्चों होना चाहिए आप सभी का टेन मिनट पर सेकंड, ठीक है, यानी कि टेन दोस्तों आप सभी का एमटीएस वाला at the rate eighty V P M, यानी कि अस्सी वर्ड पर मिनट आप सभी को दस मिनट में लाने हैं, ठीक है। और ट्रांसक्रिप्शन बच्चों पचास एम टी एस दे रखा है इंजीनियरिंग में आप सभी को कितने, और सिक्सटी एम टी एस दे रखा है बच्चों कितना हिंदी में, ठीक है, ऑन कंप्यूटर। समझ में आया? ये तो बच्चों आप सभी का स्किल टेस्ट हो गया, किन के लिए, जो स्टेनोग्राफर से हैं, ठीक है। आगे बात कर लेते हैं, चलो यूडीसी वाले जो भी बच्चे हैं गाइस उनको चाहिए क्या, डिग्री, यानी कि आप सभी के पास ग्रेजुएशन होनी चाहिए।
तो यूडीसी वाले जो भी है ना दोस्तों, लोअर डिवीजन क्लर्क वाले जो फॉर्म भरना चाहते हैं उनके पास ग्रेजुएशन इसेंशियल क्वालिफिकेशन होगी। तो ग्रेजुएशन वालों की भी दोस्तों क्या वैकेंसी आने वाली है ये समझ लेना आप सभी। एलडीसी वालों की दोस्तों बात कर लेते हैं, सॉरी ये अपर डिवीजन क्लर्क है, ये है लोअर डिवीजन क्लर्क। तो अपर डिवीजन के लिए ग्रेजुएशन है बच्चों, और लोअर डिवीजन क्लर्क वाले जो भी है ट्वेल्थ क्लास आप सभी की होनी चाहिए, equivalent qualification from any recognised board या यूनिवर्सिटी। प्लस में दोस्तों आप सभी को पैंतीस वर्ड पर मिनट, ठीक है, इंग्लिश टाइपिंग और हिंदी टाइपिंग तीस वर्ड पर मिनट आप सभी को आनी चाहिए। यानी कि पैंतीस तो बच्चों हिंदी में और सॉरी पैंतीस आप सभी को बिल्कुल, हाँ भाई इंग्लिश टाइपिंग पैंतीस वर्ड पर मिनट और तीस वर्ड पर मिनट दोस्तों आप सभी की हिंदी टाइपिंग है, ठीक है, ये इंग्लिश है और तीस वर्ड पर मिनट आप सभी की हिंदी टाइपिंग है। अब ये एक्यूरेसी इन्होंने मेंटेन नहीं कर रखी है, बता नहीं रखा है कि कितनी एक्यूरेसी के साथ चाहिए भाई, ठीक है। चलिए कोई बात नहीं, वो दोस्तों फुल नोटिफिकेशन में दिखा दिया जाएगा। आगे बात कर लेते हैं दोस्तों सी एम डी ओ जी वाली जो पोस्ट है मैट्रिकुलेशन, ठीक है, आप सभी टेंथ पास होने चाहिए किसी भी एनी रिकॉग्नाइज्ड बोर्ड से, यानी कि मैट्रिकुलेशन दोस्तों इसेंशियल क्वालिफिकेशन है सी एम डी की। पियोन के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं तो इसके लिए भी दोस्तों आप सभी की क्या रहने वाली है, मैट्रिकुलेशन ही रहने वाली है, यानी कि टेंथ पास वालों की भी दोस्तों जॉब है इसमें, <clears throat> ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं दोस्तों चौकीदार से यदि आप अप्लाई करना चाह रहे हैं तो मैट्रिकुलेशन आप सभी के पास होना चाहिए, डिजायरेबल है, ठीक है। Matriculation from any recognised board और डिजायरेबल है दोस्तों क्या, should be conversant with duties of chowkidar and should be physically fit, यानी कि जो भी दोस्तों फॉर्म फिल करेगा वो फिजिकली फिट होना चाहिए, ठीक है, चौकीदार ड्यूटी के लिए। और ये दोस्तों डिजायरेबल है, ठीक है। आगे चलते हैं भाई, आगे दोस्तों सफाई वाले का यदि आप फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं तो टेंथ ज़रूरी है, ठीक है। और दोस्तों चौकीदार की फिर दोबारा से आप सभी की, तो आपके लिए क्या ज़रूरी है दोस्तों, मैट्रिकुलेशन ज़रूरी है, ठीक है। या दोस्तों आप सभी के पास डिप्लोमा होना चाहिए कुकिंग में, क्लियर। ये दोस्तों कुकिंग की वैकेंसी है, आपके पास डिप्लोमा है या दोस्तों टेंथ है तो आप सभी से ज़रूर से अप्लाई करेंगे। दोस्तों टेंथ तो मिनिमम एजुकेशन क्वालिफिकेशन है, अगर आपके पास टेंथ है तो आप इसे अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपके पास दोस्तों डिप्लोमा है कुकिंग में तो आप दोस्तों इसे अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो ये दोस्तों स्पेशल में अलग से मेंशन कर रखा है और में, ठीक है, मैंडेटरी नहीं है बट और दे रखा है बच्चों, यानी कि एक्स्ट्रा चांस। दोस्तों कैनमैन की बात कर लेते हैं गाइस, मैट्रिकुलेशन आप सभी के पास होनी चाहिए। और अगर दोस्तों आप सभी के पास इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग आईटीआई पास हैं आप, ठीक है, फ्रॉम एनी रिकॉग्नाइज्ड बोर्ड से, तो आप भी दोस्तों इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। आईटीआई वालों के लिए भी कहने का अर्थ आईटीआई, ठीक है, एंड दोस्तों टेंथ, ठीक है। तो ये भी दोस्तों आप सभी के लिए आईटीआई वालों के लिए भी हो गई। और एम रीडर की बात करें बच्चों तो टेंथ आप सभी के टेन प्लस टू एग्जामिनेशन यानी कि ट्वेल्थ आप सभी को चाहिए, ठीक है। जो सबसे मेन जो बच्चों पोस्ट है ना उनकी बात कर लेते हैं। सबसे मेन जो बच्चों वैकेंसी है वो है आप सभी की मेट एसएसके वालों की, ठीक है। किसकी बच्चों, मेट की, या आप सभी बोल सकते हैं ट्रेड्समैन मेट की, ठीक है, क्लियर।
तो मेट एसएसके में बच्चों आप सभी के पास क्या होना चाहिए, matriculation from any recognised board, या दोस्तों आप सभी आईटीआई से फॉर्म फिल कर रहे हैं तो आईटीआई भी ज़रूरी है, ठीक है। तो यानी कि दोस्तों अगर आईटीआई वालों की आएगी तो आईटीआई वालों की फॉर्म अप्लाई करेंगे और टेंथ वालों की आएगी तो टेंथ वाले, यानी कि अभी दोस्तों डिफाइंड नहीं है, ठीक है, मेट एसएसके वालों की। और बहुत ही बेस्ट वैकेंसी है और सबसे ज़्यादा वैकेंसी दोस्तों आप सभी को इसमें देखने को मिलने वाली है, अप्रोक्सीमेट दोस्तों पैंतालीस सौ के आसपास, ठीक है। और इसके बाद दोस्तों सेकंड नंबर पे है एलडीसी या यूडीसी बच्चों या एमटीएस, अप्रोक्सीमेट दोस्तों 500 प्लस वैकेंसी, 500 से ज़्यादा ही होंगी बच्चों, ठीक है। अप्रोक्सीमेट आप सभी 800 के आसपास समझ सकते हैं एमटीएस, यूडीसी, एलडीसी में, और 4500 के आसपास या 5000 के आसपास दोस्तों मेट में है। तो बड़ा आंकड़ा तो दोस्तों मेट का है, ठीक है। आपको फोकस करना है सबसे ज़्यादा इस पर। आईटीआई वाले भी फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं और दोस्तों मैट्रिकुलेशन वाले भी, मैट्रिकुलेशन तो मैंडेटरी है दोस्तों, ये तो ज़रूरी है ही है। प्लस में दोस्तों आईटीआई है तो बेनिफिशियल है ही है भाई, ठीक है, क्लियर। ये मेट एसएसके की बात हो गई। और बचती है दोस्तों आप सभी की कुछ पोस्ट और बचती हैं। यदि मैं बात करूं दोस्तों जेई की, जेई सिविल की, ठीक है, एंड जेई दोस्तों मैकेनिकल वालों की, एंड जेई दोस्तों इलेक्ट्रिकल वालों की, तो उनके लिए दोस्तों मैंडेटरी है आप सभी के पास या तो डिप्लोमा होना चाहिए थ्री ईयर का, ठीक है, या दोस्तों आप सभी के पास क्या होना चाहिए, बीटेक होना चाहिए, बीई बीटेक वाले, ठीक है, और या दोस्तों आप सभी के पास diploma in three year in particular trade में बच्चों होना चाहिए, सॉरी पर्टिकुलर ब्रांच में, सिविल में, मैकेनिकल में, इलेक्ट्रिकल में, ठीक है, क्लियर। चलिए भाई आगे बात कर लेते हैं। अब दोस्तों थोड़ा सा और लेकर चलता हूँ मैं आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट डेट्स की बात कर लें, ये तो ज़रूरी है नहीं बट दोस्तों बट मैं टेंटेटिवली इन्होंने मेंशन कर रखा है कि दस जुलाई दो हज़ार तेईस, बट दोस्तों प्रोबेबिलिटी आप सभी का जुलाई में दोस्तों ये ज़रूर से फॉर्म निकलेंगे, ठीक है। तो जुलाई दोस्तों आप सभी मानकर चले भाई। चलिए अब दोस्तों मैं आप सभी को लेकर चलता हूँ जो ज़रूरी है, जो आप सभी के लिए दोस्तों जानना ज़रूरी है। तो सबसे पहले दोस्तों हम बात करते हैं एग्जाम पैटर्न की, जो स्पेशली दोस्तों मैं अपने तरीके से लिख कर लाया हूँ। पहला दोस्तों सबसे याद रखना कि चार सेक्शन होंगे बच्चों इसमें, ठीक है। अब ध्यान से समझना दोस्तों इस आगे की वीडियो को। तो चार सेक्शन होंगे बच्चों। पहले नंबर पे रीजनिंग पच्चीस क्वेश्चन आएंगे पच्चीस नंबर के। सेकंड नंबर पर जीके और इंग्लिश है बच्चों, पच्चीस नंबर आएंगे, सॉरी पच्चीस क्वेश्चन पच्चीस नंबर के। मैथ बच्चों क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड, ठीक है, पच्चीस नंबर, पच्चीस क्वेश्चन आएंगे पच्चीस नंबर के। यानी कि दोस्तों ये तीनों सेक्शन है पच्चीस पच्चीस नंबर के। और स्पेशलाइज्ड टॉपिक बच्चों पच्चीस क्वेश्चन आएंगे पचास नंबर के, यानी कि एक क्वेश्चन दो नंबर का। अब ये दोस्तों कौन से टॉपिक होंगे, यदि दोस्तों आप सिविल, सिविल ट्रेड से फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं तो आपके दोस्तों किसके सिविल डोमेन के क्वेश्चन आएंगे, ठीक है, सिविल इंजीनियरिंग के, मैकेनिकल से भरे तो मैकेनिकल वालों के, आईटीआई से भरे तो आईटीआई वालों के, ठीक है, क्लियर। तो समझ में आ गया होगा दोस्तों। तो मेन फैक्टर बच्चों आप सभी का ये भी रहने वाला है और आप सभी को फोकस करना है दोस्तों इन पर भी, ठीक है। ज़रूरी दोस्तों आप सभी के लिए सारे के सारे सब्जेक्ट है, क्योंकि दोस्तों सबसे पहली बात तो आप सभी को पता है दोस्तों ज़्यादा ज़्यादा क्वेश्चन तो आ नहीं रहे हैं, पच्चीस पच्चीस क्वेश्चन आ रहे हैं, ठीक है। तो सभी पर दोस्तों आप सभी को ईजिली और दोस्तों सेम फोकस करना पड़ेगा, ठीक है। चलिए आगे बात कर लेते हैं निगेटिव मार्किंग के बारे में। तो यानी कि वन फोर्थ की निगेटिव मार्किंग बच्चों रहेगी ही रहेगी आप सभी की।
ठीक है, वन फोर्थ की नेगेटिव मार्किंग के साथ दोस्तों आप सभी ज़्यादा स्कोर कर पाएंगे। अगर दोस्तों यही मार्किंग वन थर्ड की हो जाए तो आप सभी दोस्तों एक्यूरेसी मेंटेन करना ज़रूरी हो जाएगा, कंपलसरी हो जाएगा। ठीक है, यदि वन फोर्थ की है तो दोस्तों आप सभी चांस भी ले सकते हैं, रिस्क भी ले सकते हैं। यदि दोस्तों आप सभी फर्स्ट पा रहे हैं किसमें, फिफ्टी फिफ्टी, ठीक है, तो इसलिए दोस्तों वन फोर्थ की नेगेटिव मार्किंग का आप सभी ज़्यादा स्कोर कर पाएंगे। ठीक है, आगे बात करते हैं दोस्तों रीजनिंग के बारे में। रीजनिंग में गाइस आप सभी पच्चीस में से पच्चीस स्कोर कर सकते हैं ईजिली। ठीक है, बट आपका दोस्तों क्या जो रूल्स है, कंसेप्ट है, जो आपकी प्रैक्टिस है, जो आपकी मेहनत है, वो दोस्तों इस तरीके की होनी चाहिए कि आप सभी इसके लायक हो पच्चीस लाने के। ठीक है, आगे बात करता हूँ बच्चों जीके और इंग्लिश, इसे अभी आप सभी स्किप कर सकते हैं। ठीक है, मैथ्स की बात करते हैं, पच्चीस में से दोस्तों आप सभी तेईस चौबीस ला सकते हैं ईजिली। बट जो दोस्तों मांगता है मैथ क्या कंसेप्ट और रूल्स, ये आप सभी को पता होने चाहिए। ठीक है, आगे बात करते हैं स्पेशलाइज्ड टॉपिक की, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है बच्चों। बात करें दोस्तों जैसे सिविल इंजीनियरिंग की, तो आपके सारे के सारे टॉपिक कवर होने चाहिए, सारे के सारे सब्जेक्ट कवर होने चाहिए। सभी के सब्जेक्ट में से बात करूँ जैसे दोस्तों आप सभी का जो मेजर सब्जेक्ट है आप सभी को पता है कि सोम होता है, सोइल होता है, ठीक है, बीएमसी होता है, और आगे बात करूँ सर्वे होता है बच्चों, एनवायरनमेंट होता है, स्टील होता है, इरीगेशन होता है। तो जो मेन मेन दोस्तों जो सब्जेक्ट है ना आप सभी के, वो आप सभी को मतलब कहने का मतलब आप सभी को क्या करना होगा, स्लॉट बनाने होंगे अलग अलग, दो स्लॉट में आप सभी को सब्जेक्ट बांटने होंगे और उसी के अकॉर्डिंग आप सभी को अभी से तैयारी शुरू कर देनी चाहिए। ठीक है, जैसे कि बात करें दोस्तों आप ये सभी फॉर एग्जाम्पल के लिए आप दो स्लॉट बनाएं और सभी पोस्ट के लिए बात कर रहा हूँ बच्चों, ठीक है, स्पेशलाइज्ड टॉपिक की आप दो स्लॉट बनाएं, स्लॉट वन स्लॉट टू। ठीक है, आप सभी ने इसमें स्पेशल सब्जेक्ट कर ली। जैसे बात करते हैं दोस्तों सिविल वालों की बात करते हैं सबसे पहले, तो आप सभी ने एडजस्ट कर लिया कि सोइल, ठीक है, और सोम जो ज़रूरी है। आगे बात कर लेते हैं बच्चों सर्वे, ठीक है, एंड आप सभी का क्या हो गया बच्चों इरिगेशन, ठीक है, आरसीसी, और आप सभी का और कौन सा मेजर हो जाता है बच्चों बीएमसी। ठीक है, आपने छः टॉपिक सबसे छः सब्जेक्ट पहले कवर करने हैं। जैसे दोस्तों आप सभी को हो गया स्टील, ठीक है, एनवायरनमेंट भी बच्चों आप सभी को इसमें ऐड करनी है, इरिगेशन भी आप सभी ने ऐड ही कर ही ली है। जैसे स्टील हो गया बच्चों, ट्रांसपोर्टेशन हो गया, रेलवे हो गया। अब ये दोस्तों ऐसे टॉपिक है जिनमें से दोस्तों थोड़ा सा आप सभी का नंबर क्वेश्चन कम देखने को मिलेंगे, तो आप सभी को सबसे पहले इन जो मेजर मेजर टॉपिक है ना उन्हें कवर करना है बच्चों, समझ पा रहे हो ना। तो दो स्लॉट में आप सभी को तैयारी करनी है और बेहतरीन तरीके से करनी है। ठीक है, पहले मेजर सब्जेक्ट खत्म करो, अगर आपके मेजर अच्छे से हो पा रहे हैं तो आप सभी फिर माइनर सब्जेक्ट पर जाओ, और अगर दोस्तों आप सभी ने माइनर सब्जेक्ट भी कर लिए फिर आप सभी दोस्तों क्या डीपली जाने की कोशिश करना। ठीक है, इस तरीके से आप सभी की अप्रोच होनी चाहिए बच्चों। चलिए अब मैं बात कर लूँ डिफिकल्टी लेवल ऑफ एग्जाम की बच्चों, तो आप सभी के पास तीन ट्रेड है। एक तो है बच्चों एलडीसी, यूडीसी और एमटीएस। ठीक है, एक है आप सभी की इंजीनियरिंग वाले जो भी स्टूडेंट्स हैं, ठीक है, एक है बच्चों मेट एस एस के की, मेट एस एस के, ठीक है, जो मेन मेन है बच्चों उन्हीं की बात करूंगा। मैं बात करूं दोस्तों इंजीनियर वालों की, इंजीनियर वालों को आप सभी को रीजनिंग, मैथ, जीके इन सभी पर दोस्तों ज़्यादा फोकस करना पड़ेगा, क्योंकि जो आप सभी के तीन जो अलग है ना स्पेशलाइज्ड टॉपिक को छोड़कर बच्चों उन पर भी आप सभी के क्या डिफिकल्टी लेवल अच्छा रहेगा, यानी कि आप सभी का एग्जाम जो रहेगा बच्चों डिफिकल्टी लेवल अच्छी रहेगी। ठीक है, बात करूँ बच्चों मेट एस के, मेट एस एस के की, तो उनका जो एग्जाम रहेगा वो ईजी लेवल रहेगा, ईजी टू मॉडरेट, ठीक है, और इनका रहेगा बच्चों मॉडरेट लेवल का, मॉडरेट टू डिफिकल्ट मान सकते हैं आप सभी, बट इनका बच्चों डिफिकल्टी लेवल अच्छी रहेगी, क्योंकि दोस्तों स्पेशलाइज्ड जो टॉपिक है ना वो कम है, पच्चीस नंबर ही, पच्चीस क्वेश्चन ही आने वाले हैं, बाकी इनको फोकस करना पड़ेगा किन पर भी, रीजनिंग पर भी, मैथ पर भी, यानी कि उन, इनकी अच्छी पकड़ होनी चाहिए उनमें भी। ठीक है, तो डिफिकल्टी लेवल दोस्तों इंजीनियर्स के लिए तो है ही है, क्योंकि अच्छी पोस्ट आप सभी की है। ठीक है, मेट एस एस के की बात कर लेते हैं बच्चों तो ईजी लेवल रहेगा, बट अपनी तैयारी को अच्छे तरीके से करना कि आप सभी के नंबर ज़्यादा आ पाएँ। ठीक है, कहने का मतलब जो तैयारी होनी चाहिए वो आप सभी की इफेक्टिव होनी चाहिए। अब इफेक्टिव बच्चों कैसे बनेगी? इफेक्टिव तब बनेगी दोस्तों जैसे ही नोटिफिकेशन आए तो आप का जो फिफ्टी परसेंट सिलेबस है ना वो आप सभी का कवर होना चाहिए, और फिफ्टी परसेंट जो है ना ये कवर, इसको आप सभी रिवाइज करेंगे, आगे का जो फिफ्टी परसेंट बचा हुआ है उस पर आप सभी अपनी पकड़ बनाएंगे, तभी दोस्तों आप सभी इससे एग्जाम में सिलेक्शन ले पाएंगे। ठीक है, इसे कहते हैं दोस्तों इफेक्टिव अप्रोच। और जो टॉपर वाली होती है यदि उनकी बात करूँ तो टॉपर वालों की बात करते हैं बच्चों, टॉपर की अप्रोच क्या रहती है बच्चों, उनका सेवेंटी फाइव तो कवर रहता ही रहता है कंपलसरी सिलेबस, वो केवल रिवीजन पर ध्यान देते हैं बच्चों नोटिफिकेशन आने के बाद। ये नहीं है कि नोटिफिकेशन आया है और आज हम पढ़ना स्टार्ट कर रहे हैं मैथमेटिक्स, और आज हम स्टार्ट करते हैं मैं परसेंटेज से, और अब हम लग रहे हैं एक क्लास को लेने में एक दिन निकाल दे रहे हैं, परसेंटेज की दस क्लास है और एक क्लास, एक क्लास को एक दिन में कर रहे हैं तो दस दिन में आपका परसेंटेज हो रहा है भाई। तो ये दोस्तों कहने का मतलब ये है उन बच्चों की अप्रोच जो दोस्तों नोटिफिकेशन आने के बाद तैयारी करते हैं। तो यही दोस्तों फ़र्क है सिलेक्शन वाले बच्चों में और दोस्तों जो तैयारी करते हैं आफ्टर नोटिफिकेशन उनमें। तो आप दोस्तों किस कैटेगरी में जाना चाहते हो ये आपके ऊपर है, तो अभी से ही तैयारी करो और इस बार दोस्तों सोच कर करो कि इस बार सिलेक्शन लेना है दो हज़ार तेईस में तो लेना है। ठीक है, तो होप सो दोस्तों आप सभी को सेशन अच्छा लगा होगा, शेयर करना ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के बीच में, और कोई क्वेरी हो तो कमेंट करना। और क्लासेस दोस्तों अगर आप रेडी चाहते हैं, ठीक है, बार बार इसलिए कह रहा हूँ ताकि दोस्तों आप सभी चैनल से ज्वाइन हो जाएँ, और जैसे ही दोस्तों नोटिफिकेशन आए तो आप सभी के लिए जो क्लासेस प्रोवाइड कराए जाए टॉप लेवल की, तो उनमें दोस्तों बच्चों की डेंसिटी ज़्यादा हो ताकि दोस्तों हमें भी अच्छा लगे। ठीक है, तो इसलिए दोस्तों आप सभी ज़रूर से चैनल से ज्वाइन हो जाएँ। और मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।